आज के इस वीडियो में हम Boolean Algebra के बारे में पढ़ेंगे। हम इस वीडियो में इस Boolean Algebra को बहुत आसान तरीके से पढ़ेंगे और सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझेंगे। ये जो वीडियो है, ये जो चैप्टर है, ये दो पार्ट में होगा। पहला पार्ट आप देख रहे हैं और इसके बाद दूसरा भी इसका पार्ट आएगा, उसको भी आप देखें तो जो ये चैप्टर है ये आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। Boolean Algebra का विकास जॉर्ज बूल नामक एक वैज्ञानिक ने किया था। Boolean Algebra तर्क पर आधारित एक गणितीय प्रणाली है। जॉर्ज बूल ने इसका विकास किया, इसलिए इसे Boolean Algebra कहते हैं। तो Boolean Algebra जो है, इसका विकास इसका विकास जॉर्ज बूल ने किया। इन्हीं के नाम पर इस गणितीय प्रणाली का नाम Boolean Algebra पड़ा, क्योंकि जॉर्ज बूल ने इसका विकास किया था। अब ये तर्क पर आधारित है, तर्कशास्त्र पर आधारित है। पहले समय में तर्कशास्त्र को फिलॉसफी का एक भाग माना जाता था, एक दर्शन शास्त्र का भाग माना जाता था, लेकिन जॉर्ज बूल ने बताया कि ये जो तर्कशास्त्र है ये फिलॉसफी से जुड़ा हुआ सब्जेक्ट नहीं है, बल्कि मैथमेटिक्स से जुड़ा हुआ एक सब्जेक्ट है। तो इन्होंने क्या किया, तर्कशास्त्र में, जैसे तर्कशास्त्र में हर कथन के दो मान होते हैं, ट्रू और फॉल्स। जॉर्ज बूल ने भी यही बताया, बस इन्होंने ट्रू को वन कहा और फॉल्स को जीरो कहा। इन्होंने बताया कि जो ये तर्कशास्त्र है ये गणित के गणित से ज़्यादा संबंधित है, फिलॉसफी से संबंधित नहीं है। तो इन्होंने ये पूरा सिस्टम बनाया, पूरी प्रणाली बनाई और पूरे सिद्धांत बनाए, थ्योरी बनाई, लेकिन ये एक थ्योरी ही बनकर रह गई। फिर उन्नीस सौ उनतालीस में एक साइंटिस्ट थे, कंप्यूटर साइंटिस्ट थे, क्लॉड ई शैनन। इन्होंने क्या किया, जॉर्ज बूल ने जितने भी सिद्धांत दिए थे उन सिद्धांतों का प्रयोग करके टेलीफोन के स्विचिंग सर्किट को डिजाइन किया और स्विचिंग सर्किट को सरल बनाया। तो इन्होंने इसको प्रैक्टिकल के रूप में यूज किया है, इसको प्रैक्टिकली यूज किया इन्होंने। जॉर्ज बूल ने केवल सिद्धांत दिए, इसका प्रैक्टिकल यूज नहीं बताया, लेकिन क्लॉड ई शैनन ने उन्नीस सौ उनतालीस में इसको प्रैक्टिकली यूज किया और टेलीफोन के स्विचिंग सर्किट बनाए। अब इन्होंने इसका प्रयोग स्विचिंग सर्किट का निर्माण करने के लिए किया, इसलिए Boolean Algebra को स्विचिंग एल्जेब्रा भी कहते हैं। तो क्लियर हो गया होगा यहां तक, Boolean Algebra तर्क पर आधारित एक गणितीय प्रणाली है। इसका विकास जॉर्ज बूल ने किया और पूरे Boolean Algebra के सिद्धांत दिए। इन्होंने बताया कि जो तर्कशास्त्र होता है ये गणित के ज़्यादा पास है और ना कि फिलॉसफी के। पहले लोग इसे फिलॉसफी के ज़्यादा पास मानते थे, फिलॉसफी का एक भाग मानते थे। इनने सिद्धांत दिया। फिर उन्नीस सौ उनतालीस में क्लॉड ई शैनन ने इसका प्रैक्टिकली यूज किया और टेलीफोन के स्विचिंग सर्किटों को डिजाइन किया और उन्हें सरल करने में इसका प्रयोग किया, इसलिए Boolean Algebra को स्विचिंग एल्जेब्रा भी कहते हैं।
अब अगर हम Boolean Algebra पढ़ रहे हैं तो इसमें एक टॉपिक आता है Logical Statement. अब क्योंकि Boolean Algebra जो है वो तर्कशास्त्र पर आधारित है तो इसमें तर्क से संबंधित चीजें ही ज्यादातर पूछी जाती हैं। Logical Statement को अगर हम Boolean Algebra में पढ़ रहे हैं तो इन्हें हम Boolean Statement कहते हैं। अगर तर्क की बात कर रहे हैं तो उसको हम Logical Statement कहेंगे, अगर Boolean Algebra में उसी चीज को पढ़ रहे हैं तो Boolean Statement कहेंगे। दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, दोनों एक ही चीज है। तो ये Boolean Statement क्या होती हैं? ऐसी सारी स्टेटमेंट जिनके उत्तर हाँ या ना में या ट्रू या फॉल्स में दिए जा सकते हैं, उन्हें हम Logical Statement कहते हैं, उन्हें Boolean Statement भी कहते हैं। तो कौन सी ऐसी स्टेटमेंट हो सकती हैं जिनके उत्तर हाँ या ना में दिए जा सकते हैं? पहले इसको साफ कर देते हैं। तो हम Logical Statement के बारे में बात कर रहे थे, Boolean Statement के बारे में बात कर रहे थे। तो Boolean Statement ऐसी स्टेटमेंट हैं जिनके उत्तर हाँ या ना में दिए जा सकते हैं। जैसे एक स्टेटमेंट लिखी है यहाँ पर, आज वर्षा हो रही है। तो जो ये स्टेटमेंट है इसका उत्तर ट्रू या फॉल्स में दिया जा सकता है, यस और नो में, ट्रू या फॉल्स में दिया जा सकता है। तो ये एक Logical Statement है क्योंकि इसका उत्तर ट्रू और फॉल्स में दिया जा सकता है। अगर हम Boolean Statement कहें इसे तो इसका उत्तर वन और जीरो में दिया जा सकता है। बूलियन में हम वन और जीरो का यूज करते हैं, ट्रू फॉल्स का यूज नहीं करते। लॉजिक में ट्रू फॉल्स का यूज करते हैं। Boolean Algebra में ट्रू को वन कहते हैं और फॉल्स को जीरो कहते हैं। अगर Boolean Algebra की बात हो रही तो वन जीरो इसका आंसर हो सकता है, संभावित मान हो सकते हैं। और अगर तर्कशास्त्र की बात हो रही, लॉजिक की बात हो रही, तो इसको ट्रू और फॉल्स में इसका आंसर हो सकता है, संभावित मान हो सकते हैं। एक और स्टेटमेंट देखते हैं। यहां पर एक और स्टेटमेंट लिखी है, आज सोमवार है। इसका भी उत्तर ट्रू या फॉल्स में हो सकता है। अगर Boolean Algebra की बात करेंगे तो जीरो और वन में इसका उत्तर हो सकता है। ट्रू को वन कहेंगे और फॉल्स को जीरो कहेंगे, तो इसका उत्तर ट्रू या फॉल्स हो सकता है। इसलिए क्या है, ये Boolean Statement है या Logical Statement है। अगर किसी से पूछा जाए तुम्हारा नाम क्या है, क्या ये Boolean Statement है? नहीं, ये Boolean Statement नहीं है, क्योंकि इस स्टेटमेंट का जो उत्तर है, इस स्टेटमेंट का जो आंसर है वो हाँ या ना में नहीं दिया जा सकता। अगर किसी से किसी का नाम पूछेंगे तो वो अपना नाम बताएगा, ना कि हाँ या ना कहेगा या ट्रू और फॉल्स थोड़ी कहेगा। तो ये Logical Statement नहीं है। Logical Statement वही होंगी जिनका आंसर, जिनका उत्तर ट्रू फॉल्स में दिया जा सकता है। अब एक टॉपिक और पूछा जा सकता है, ट्रुथ वैल्यू क्या होती है। ट्रुथ वैल्यू Boolean Algebra में या तर्कशास्त्र में ट्रू और फॉल्स को हम यूज करते हैं। जो ये ट्रू फॉल्स हैं यही ट्रुथ वैल्यू कहलाती हैं। ट्रू और फॉल्स दो वैल्यू होती हैं, इन्हीं वैल्यू को ट्रू और इन्हीं वैल्यू को ट्रुथ वैल्यू कहते हैं। अगर Boolean Algebra की बात कर रहे हैं तो इसमें जीरो और वन और जीरो को ट्रुथ वैल्यू कहते हैं। अगला टॉपिक है लॉजिकल वेरिएबल्स। लॉजिकल वेरिएबल्स या बूलियन वेरिएबल्स, ये क्या होते हैं? ऐसे वेरिएबल्स या ऐसे चर जिनकी केवल दो ही वैल्यू हो सकती हैं, ट्रू और फॉल्स, या हम कह सकते हैं ऐसे वेरिएबल जो कि केवल दो ही वैल्यू को होल्ड करते हैं, केवल दो ही वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं, ट्रू या फॉल्स, या वन या जीरो को ही होल्ड कर सकते हैं, वन या जीरो को ही स्टोर कर सकते हैं। ऐसे वेरिएबल लॉजिकल वेरिएबल कहलाते हैं। हमने एक स्टेटमेंट लिखी थी, हो रही है, ये एक Logical Statement है क्योंकि इसका आंसर हाँ या ना में दिया जा सकता है। स्टेटमेंट लिखी है आज वर्षा हो रही है, इसका आंसर हाँ या ना में दिया जा सकता है, तो एक Logical Statement है। इस Logical Statement को अगर हम एक वेरिएबल से डिनोट करते हैं, यहाँ पर हमने एक्स से डिनोट कर दिया, तो इसका मतलब क्या है, एक्स का मतलब क्या हुआ, आज वर्षा हो रही है। और एक्स की आ, कितनी वैल्यू हो सकती है, एक्स की केवल दो वैल्यू हो सकती हैं, जीरो और वन, या हम कह सकते हैं ट्रू और फॉल्स, इसकी केवल दो ही वैल्यू हो सकती हैं। तो x क्या क्या है, x एक ऐसा वेरिएबल है जिसकी केवल दो ही वैल्यू हो सकती हैं, दो ही संभावित मान हो सकते हैं, जीरो और वन। इसलिए इसको क्या कहेंगे, लॉजिकल वेरिएबल कहेंगे या बूलियन वेरिएबल कहेंगे। तो बूलियन वेरिएबल या लॉजिकल वेरिएबल क्या है, ऐसे वेरिएबल, ऐसे चर जिनके केवल दो ही संभावित मान हो सकते हैं, जीरो वन या ट्रू या फॉल्स। ऐसे वेरिएबल लॉजिकल वेरिएबल या बूलियन वेरिएबल कहलाते हैं। अब जैसे मैथमेटिक्स में हम, गणित में हम कई सारे ऑपरेशंस करते हैं, ऑपरेशंस का मतलब कई सारी क्रियाएं करते हैं, जैसे जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग। इन सारे ऑपरेशंस को करने के लिए, इन सारी क्रियाओं को करने के लिए हमने विशेष चिन्हों को पढ़ा है। जोड़ने के लिए ये साइन है, घटाने के लिए ये वाला साइन है, मल्टीप्लिकेशन के लिए ये है, डिवीजन के लिए ये वाला साइन है। इसी तरीके से Boolean Algebra भी एक अंकगणित है, इसमें भी कई सारे ऑपरेशंस होते हैं। उन ऑपरेशंस को करने के लिए भी अलग अलग चिन्हों का प्रयोग किया गया है, तो उन्हें बूलियन ऑपरेटर कहते हैं। तो अगला टॉपिक हमारा वही बनता है, बूलियन ऑपरेटर, तो उसको अब समझते हैं। Boolean Algebra में मुख्यतः तीन ही क्रियाएं होती हैं, इसलिए केवल तीन ही ऑपरेटर हैं यहाँ पर। पहला ऑपरेटर है AND Operator, दूसरा ऑपरेटर है OR Operator, तीसरा ऑपरेटर है NOT Operator. लॉजिक में भी इन्हीं ऑपरेटर का यूज होता है, Boolean Algebra में भी इन्हीं ऑपरेटर का प्रयोग होता है। जब लॉजिक में हम इन्हें यूज करते हैं, तर्कशास्त्र में इन्हें यूज करते हैं तो Logical Operator कहते हैं, और जब हम Boolean Algebra में इसका प्रयोग करते हैं तो इन्हें Boolean Operator कहते हैं। अब नाम तो दोनों के एक जैसे हैं, दोनों में, लॉजिक में भी और Boolean Algebra में भी, और काम भी दोनों के एक जैसे हैं, बस साइन अलग हो जाते हैं। अगर हम Boolean Algebra में इन्हें दर्शा रहे हैं, बी ए लिख देते हैं, बी ए का मतलब Boolean Algebra, और लॉजिक में अगर इन्हें दर्शा रहे हैं तो Boolean Algebra में AND Operator को डॉट से डिनोट करते हैं, और ऑपरेटर को प्लस से डिनोट करते हैं, NOT Operator को ऐसे किसी भी वेरिएबल के ऊपर बार लगाकर डिनोट करते हैं। और अगर लॉजिकल लॉजिक की बात कर रहे हैं, तर्कशास्त्र की बात कर रहे हैं, तो AND Operator को हम ऐसे डिनोट करते हैं इस चिन्ह से, और ऑपरेटर को इस चिन्ह से डिनोट करते हैं, और NOT Operator को हम इस साइन से डिनोट करते हैं लॉजिक लॉजिक में, तर्कशास्त्र में। तो तीन प्रकार के ऑपरेटर होते हैं Boolean Algebra में या लॉजिक में, तर्कशास्त्र में, AND Operator, और ऑपरेटर और NOT Operator. अब कैसे ये काम करते हैं, इनकी कार्यविधि क्या है, इसको भी हम समझ लेते हैं और इसके बाद ये वीडियो ख़त्म करेंगे। फिर बाकी के जो टॉपिक रह जाएंगे लॉजिक गेट और बूलियन मैथमेटिक्स के जो रूल्स वगैरह हैं वो हम अगले वीडियो में समझेंगे। पहले इसको, इनकी कार्यविधि और समझ लेते हैं और फिर वीडियो को ख़त्म करते हैं। अब जैसा कि हमने समझ लिया है, जो बूलियन ऑपरेटर हैं वो तीन हैं, AND operator, OR operator, nor operator, not operator. तो यहाँ पर AND Operator के बारे में सबसे पहले हम समझ लेते हैं। AND Operator को हम डॉट से Boolean Algebra में डिनोट करते हैं और इस वाले साइन से लॉजिक में डिनोट करते हैं। तो ये कैसे काम करते हैं, इसकी कार्यविधि को समझने के लिए हमें एक ट्रुथ टेबल बनानी पड़ेगी। ट्रुथ टेबल क्या होती है उसको हम समझेंगे, पहले बना लेते हैं, पहले ड्रॉ कर लेते हैं, फिर उसको समझते हैं। तो अभी हमने बताया कि जो AND Operator है उसको डॉट से डिनोट करते हैं। ये Boolean Algebra में गुणन की क्रिया को दर्शाता है। AND Operator Boolean Algebra में ये गुणन की क्रिया को दर्शाता है। हम मान लेते हैं कि कोई दो ऑपरेटर, हम मान लेते हैं कि कोई दो वेरिएबल हैं ए और बी। इन दोनों का हमें क्या निकालना है, इन दोनों के बीच में हमें एंड क्रिया करनी है। हमने डॉट से डिनोट कर दिया है, एंड क्रिया यहाँ पर दर्शाई है, यानी गुणन की क्रिया यहाँ पर करवानी है हमें। तो कैसे होगी, यहाँ पर दो वेरिएबल हैं। अब हम जानते हैं Boolean Algebra में कोई भी वेरिएबल हो उसके दो ही संभावित मान हो सकते हैं, जीरो और वन। तो उन्हीं संभावित मानों को हम लेकर चलेंगे और क्योंकि दो यहाँ पर वेरिएबल यूज हुए हैं तो इनके चार कॉम्बिनेशन बनते हैं। तो उन चारों कॉम्बिनेशन को यहाँ पर इस टेबल में, इस सारणी में दर्शाएंगे। यही सारणी ट्रुथ टेबल कहलाएगी या ट्रुथ सारणी कहलाएगी। अब देखते हैं, ए का मान जीरो हो सकता है, बी का मान जीरो हो सकता है, एक कॉम्बिनेशन ये होगा। ए का मान वन हो सकता है, बी का मान जीरो रहेगा, हो सकता है ऐसा भी हो, एक कॉम्बिनेशन ये हो। हो सकता है कि ए का मान जीरो हो, बी का मान वन हो, एक कॉम्बिनेशन ये हो सकता है। या ये चीज भी हो सकती है कि दोनों वेरिएबल के मान वन और वन हो।
अब यहाँ पर ज़ीरो और ज़ीरो है, इन दोनों के बीच में अगर हम गुणन करवाएंगे, गुणन की क्रिया करवाएंगे तो ज़ीरो आएगा, यहाँ पर भी ज़ीरो आएगा, यहाँ पर भी ज़ीरो आएगा, यहाँ पर वन और वन की अगर गुणन क्रिया करवाएं तो एक आता है। तो हम देखते हैं कि एंड ऑपरेटर में अगर दो वेरिएबल लेते हैं हम और उन दोनों वेरिएबल के बीच में एंड ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो केवल एक ही ऐसी स्थिति है, केवल एक ही ऐसा कॉम्बिनेशन है जहां पर दोनों के बीच एंड ऑपरेशन होने के बाद ट्रू जो आउटपुट है वो मिलता है हमें। ट्रू वन को हम ट्रू कहते हैं और ज़ीरो को फॉल्स कहते हैं। तो यहाँ पर हमें ट्रू वैल्यू कब मिलती है, जब इनपुट किए गए दोनों वेरिएबल वन है तो हमें वन आउटपुट मिलता है, यानी ट्रू आउटपुट मिलता है। अगर दोनों में से कोई भी एक वेरिएबल ज़ीरो होता है या फॉल्स होता है तो हमें जो आउटपुट मिलता है वो ज़ीरो मिलता है या फॉल्स आउटपुट मिलता है। तो ये जो सारणी है, इस सारणी में क्या किया है कि जो दो बूलियन वेरिएबल हैं उनके सभी संभावित मानों को यहाँ पर लिखा है और उनके बीच में अगर एंड ऑपरेशन परफॉर्म किया है तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से क्या हमें आउटपुट मिलेगा वो भी हमने यहाँ पर दर्शाया है। तो ये जो सारणी है, इस सारणी को हम ट्रुथ टेबल कहते हैं या ट्रुथ सारणी कहते हैं। तो इस हमने एंड ऑपरेटर की क्रियाविधि समझ ली कि एंड ऑपरेटर कैसे काम करता है, ये बूलियन में गुणन की क्रिया को दर्शाता है। दूसरा जो ऑपरेटर है वो है और ऑपरेटर, इसके बारे में भी समझ लेते हैं। और ऑपरेटर को हम प्लस से डिनोट करते हैं, प्लस से। अगर तर्क की बात कर रहे हैं, अगर तर्क की बात कर रहे हैं तो इसे ऐसे वी बना देंगे, इससे डिनोट करते हैं लॉजिक में। वैसे अगर Boolean Algebra की बात है तो इसे हम प्लस से ही डिनोट करते हैं। अब ये और ऑपरेटर कैसे काम करता है, इसकी भी कार्यविधि को समझने के लिए हम एक टेबल बना लेते हैं, ट्रुथ टेबल बना लेते हैं, फिर इसकी कार्यविधि हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं। ये क्या, जो ये और ऑपरेटर है, ये Boolean Algebra में योग की क्रिया को, एडिशन की क्रिया को दर्शाता है, इसीलिए हम इसे प्लस के साइन से डिनोट करते हैं। तो एक टेबल बना लेते हैं, ट्रुथ टेबल बनाते हैं। मान लेते हैं कि कोई दो वेरिएबल हैं ए और बी, इन दोनों के बीच में हमें कौन सा ऑपरेशन करना है, और ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो ए प्लस बी लिख देंगे, और ऑपरेशन परफॉर्म होगा तो। अब कॉम्बिनेशन क्या बनेंगे, वैसे ही कॉम्बिनेशन बनेंगे। हो सकता है दोनों ऑपरेटर, दोनों वेरिएबल के मान जीरो हो, हो सकता है पहले वेरिएबल का मान जीरो हो दूसरे का वन हो, हो सकता है पहले का वन हो दूसरे का जीरो हो, या दोनों वन वन हो सकते हैं। अब ऐड करना है, कर लेंगे, जीरो और जीरो ऐड होकर जीरो आएगा, यहाँ पर वन आएगा, यहाँ पर वन आएगा। Boolean Algebra में हमें याद रखना है कि जब हम वन और वन को ऐड करते हैं तो जो आउटपुट मिलता है वो हमें वन ही मिलता है, क्योंकि Boolean Algebra में जीरो और वन के अलावा कोई और नंबर यूज नहीं होता, केवल दो ही वैल्यू यूज होती हैं, जीरो और वन। तो वन और वन जुड़ेंगे, वन और वन को अगर हम ऐड करेंगे या और ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो जो आउटपुट मिलेगा हमें वो वन ही मिलेगा, तो वन ही लिखना है यहाँ पर। तो हमने देखा कि और ऑपरेटर कैसे काम करता है, ये हमें तीन स्थितियों में ट्रू वैल्यू देता है, वन आउट वन आउटपुट देता है हमें। कौन सी तीन स्थितियां हैं? जब इनपुट किए गए वेरिएबल में से कोई भी एक वेरिएबल वन है यानी ट्रू है तो हमें ट्रू आउटपुट मिल रहा है, या दोनों ही वेरिएबल ट्रू हैं तो भी हमें ट्रू आउटपुट मिल रहा है। केवल एक ही स्थिति में हमें आउटपुट मिलता है जीरो, कब? जब दोनों इनपुट किए गए वेरिएबल जीरो हो, तब हमें जीरो आउटपुट मिलता है। लास्ट में एक और ऑपरेटर है नॉट ऑपरेटर, इसके बारे में और पढ़ लेते हैं। नॉट ऑपरेटर को बार लगाकर ऐसे डिनोट करते हैं, और अगर तर्क की बात हो रही, लॉजिक की बात हो रही, तो इसे इस चिन्ह से डिनोट करते हैं। इसकी कार्यविधि भी समझ लेते हैं। नॉट ऑपरेटर केवल एक ही वेरिएबल पर कार्य करता है, एक ही वेरिएबल पर ऑपरेशन परफॉर्म करता है। अब ये करता क्या है, इसको जो भी हम वेरिएबल देंगे उसका ये हमें इनवर्स देगा आउटपुट के रूप में। इसको भी ट्रुथ टेबल बनाकर समझ लेते हैं, क्योंकि इसमें एक ही वेरिएबल देना है हमें इनपुट के रूप में, तो एक छोटी सी सारणी बन जाएगी, उससे काम हो जाएगा। अब मान लेते हैं कोई वेरिएबल ए है, अगर उस पर नॉट ऑपरेशन परफॉर्म करना है हमें तो उसको कैसे डिनोट करेंगे, ए के ऊपर ऐसे बार लगा देते हैं, तो ए नॉट या ए इनवर्स भी कह सकते हैं, ए इनवर्स निकलेगा यहाँ पर। अब ए की दो वैल्यू हो सकती है, हो सकता है ए जीरो हो, हो सकता है ए वन हो। अगर ए जीरो है उस पर नॉट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो हमें आउटपुट वन मिलेगा, और अगर ए वन है और उस पर नॉट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो हमें आउटपुट जीरो मिलेगा। तो यहाँ पर हमने Boolean Algebra में कई सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ा है और बूलियन ऑपरेटर के बारे में पढ़ा है। अगले वीडियो में हम लॉजिक गेट के बारे में पढ़ेंगे और Boolean Algebra में जो नियम हैं, जो प्रॉपर्टीज़ हैं, वो पढ़ेंगे हम। तो अगले वीडियो को भी आप देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप भी कोई चीज़ सीख रहे हैं तो आपके दोस्त भी उस चीज़ को सीख पाएँ। और अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको या कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। कोशिश करेंगे कि आपका आंसर, आपको रिप्लाई ज़रूर दिया जाए, तो आप कमेंट भी कर सकते हैं।